हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपना चैनल CHEMISTRY POINT PURNIA में। अब हम लोग बात करें क्लास ट्वेल्थ का p block का, हम लोग लगातार पे लगातार पढ़ते जा रहे हैं। तो आपका हम लोगों इससे पहले पढ़े थे अमोनिया, पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे, याद है ना? अमोनिया पढ़े थे। और अमोनिया के बाद जो हमारा टॉपिक आता है वो होता है नाइट्रोजन के ऑक्साइड। बहुत छोटा चैप्टर है और आपको ये अच्छा सा, और आपको इनमें से इसका ऑक्सीकरण अवस्था ही केवल एग्जाम में पूछा जाता है, यानी ऑक्सीकरण संख्या ही केवल एग्जाम में पूछा जाता है और इसके अलावा कोई चीज़ एग्जाम में नहीं पूछा जाता है। लेकिन जानकारी के लिए तो याद रखना पड़ेगा, जानकारी के लिए तो याद करना पड़ेगा। तो चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है, आपको पता लग गया होगा कि हम क्या पढ़ाने वाले हैं। क्या पढ़ाने वाले हैं बताओ तो बच्चों, नाइट्रोजन के ऑक्साइड। इसी को इंग्लिश में बोलेंगे तो oxides Of Nitrogen. क्या बोलेंगे? Oxides Of Nitrogen, नाइट्रोजन के यौगिक। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि नाइट्रोजन के यौगिक को पढ़ने से पहले एक सूचना, जो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जल्दी से सब्सक्राइब करिए लो भैया, या पहली बार आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो आपको सब्सक्राइब कर देना है। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट भी बनता है, शेयर भी बनता है। चलिए शुरुआत करते हैं नाइट्रोजन के ऑक्साइड यानी oxides Of Nitrogen. कोई पूछेगा कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड, तो भैया इसमें नाइट्रोजन के ऑक्साइड का मतलब नाइट्रोजन और ऑक्सीजन अभिक्रिया करेगा। तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जब अभिक्रिया करता है तो अनेक ऑक्साइड का निर्माण करता है। मतलब नाइट्रोजन का ऑक्सीकरण संख्या देखा जाता है कि नाइट्रोजन का ऑक्सीकरण संख्या plus one, plus two, plus three, plus, plus पाँच तक जाएगा तो ये पाँच छः ऑक्साइड बनाएंगे। देखिए कौन कौन, याद रखना। पहला हम ये देखिए यहाँ पर लिखे हैं नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ये आपका p Block Elements का है। और देखो भैया यहाँ पर हम लिखे हैं नाम, यहाँ पर नाम है, यहाँ पर उसका सूत्र है, यहाँ पर उसका ऑक्सीकरण संख्या है, और यहाँ उसको बनाएंगे कैसे, बनाने की विधि है, और यहाँ उसका भौतिक गुण है और रासायनिक गुण है, याद रखना। तो अब देखिए पहला क्या है, डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड। पहला क्या याद रखोगे, डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड। दूसरा नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड। तीसरा डाई नाइट्रोजन ट्राईऑक्साइड। तीसरा क्या है, डाई नाइट्रोजन ट्राईऑक्साइड। चौथा है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। पांचवा है डाई नाइट्रोजन टेट्राऑक्साइड। छठा है डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड। याद रहेगा। पहला क्या है, डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड, दूसरा है नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, तीसरा है डाई नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड, चौथा है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, पांचवा है डाई नाइट्रोजन टेट्राऑक्साइड और छठा है डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड।
तो देखो भैया, CHEMISTRY में एक टर्म होता है, अगर कहीं एक लगा हुआ है इसका मतलब मोनो, कहीं दो रहेगा तो डाई, तीन रहेगा ट्राई, चार रहेगा टेट्रा। एक मोनो, दो डाई, तीन ट्राई, चार टेट्रा, पांच पेंटा। एक के लिए बोलो क्या लगाओगे? मोनो, दो डाई, तीन ट्राई, चार टेट्रा, पांच पेंटा। तो देख भैया, हम इससे पहले भी आपको बताया एन टू है तो दो है तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे? डाई नाइट्रोजन। क्या बोलेंगे? Di nitrogen. अगर कहीं ओ टू लिखा हुआ है तो दो है तो ओ टू डाई ऑक्सीजन। अगर कहीं लिखा हुआ सी ओ टू तो कार्बन और दो ऑक्सीजन है तो डाइऑक्साइड बोलते हैं ना। कहीं देखो भैया सी ओ, सी का मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड, क्योंकि ऑक्सीजन एक है तो ऑक्सीजन की संख्या एक है तो मोनो लगा दिए। यहाँ ऑक्सीजन की संख्या दो है डाई लगा दिए, यहाँ भी दो है डाई लगा दिए। ये बात समझ में आ रहा है ना? तो चलिए अब करना क्या है, अब कुछ नहीं है विशेष तौर पर। देखो यहाँ लिखा हुआ डाई नाइट्रोजन, यानी नाइट्रोजन डाई है तो एन टू लगेगा, ऑक्साइड मतलब ओ। नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड यानी नाइट्रोजन में डाई नहीं लगा आपकी बार, यानी N O. Di nitrogen trioxide, di मतलब दो तो दो नाइट्रोजन, ट्राई मतलब तीन, ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन, यानी दो नाइट्रोजन होगा तीन ऑक्साइड होगा, यानी नाम से ही पता चल रहा है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाई मतलब दो, ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन होगा। डाई नाइट्रोजन टेट्राऑक्साइड, डाई मतलब दो, नाइट्रोजन दो गो होगा, टेट्रा मतलब होता है चार, ऑक्साइड यानी दो गो नाइट्रोजन चार गो ऑक्सीजन। पांचवा देखिए लास्ट वाला डाई नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड, डाई मतलब दो, नाइट्रोजन मतलब दो, नाइट्रोजन होगा, पेंटा मतलब पांच, ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन। सबका सूत्र क्लियर है ना? अब आइए ऑक्सीकरण संख्या हम लोग कैसे निकालेंगे, क्या निकालना? ऑक्सीकरण संख्या। तो हम बताए थे आपको कि आप अगर ऑक्सीकरण संख्या निकालोगे तो आपको x मान लेना। क्या मान लेना? X। जैसे हमको भैया एन टू ओ में, ध्यान दो, एन टू ओ में नाइट्रोजन का हमको निकालना है तो मान लेंगे x। क्या मान लेंगे? X। जिसका ऑक्सीकरण संख्या निकालना होगा उसको मान लेंगे x। तो यहाँ पर दो नाइट्रोजन है तो क्या लिखेंगे मेरे शेरों? दो एक्स प्लस नाइट्रोजन है एक, नाइट्रोजन का चार्ज होता है माइनस दो, बराबर लिखेंगे जीरो, क्योंकि ओवरऑल चार्ज क्या है? जीरो, कुछ नहीं है तो जीरो। नाइट्रोजन जिसका भी निकालना होगा मान लेना एक्स, तो नाइट्रोजन को एक्स माने, दो नाइट्रोजन है तो हो जाएगा टू एक्स। ऑक्सीजन का संख्या है एक और ऑक्सीजन का चार्ज है माइनस दो, बराबर हो गया जीरो। तो देखिए भैया क्या हो गया, टू एक्स प्लस गुना माइनस माइनस दो एक दो बराबर हो गया जीरो। अब देखिए भैया टू एक्स बराबर इधर आएगा तो प्लस टू होगा, एक्स बराबर क्या होगा प्लस टू बाय टू, क्योंकि इधर ये गुना में इधर भागा में कट का आएगा प्लस वन, यानी यहाँ एक्स का क्या निकला प्लस वन, यानी यहाँ एक्स किसको माने थे नाइट्रोजन को, तो नाइट्रोजन का ऑक्सीकरण संख्या क्या हो गया प्लस वन। उसी तरह आप एनओ का निकालोगे, इसको x मानोगे, x into one minus two बराबर जीरो, x बराबर टू निकलेगा। यहाँ निकालोगे, जैसे देखो भैया हमको निकालना है एन टू ओ थ्री का, एन टू ओ थ्री में नाइट्रोजन का ऑक्सीकरण संख्या क्या होगा, मान लेंगे x। तो बोलो भैया दो नाइट्रोजन है, क्या होगा, टू एक्स प्लस तीन ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का चार्ज माइनस टू बराबर लिखेंगे जीरो। तो बोलो भैया x का मान निकालना है टू एक्स प्लस गुना माइनस माइनस तीन दूना छः बराबर जीरो। देखो भैया टू एक्स बराबर हो गया प्लस छः, एक्स बराबर क्या हो गया प्लस छः बटे दो, तो दो तिया छः यानी तीन निकला, प्लस थ्री निकला। तो बताओ एन टू ओ थ्री में नाइट्रोजन का ऑक्सीकरण संख्या कितना, प्लस थ्री। तो आप इसी तरह सबका निकाल लोगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आइए बनाने की विधि यानी मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन। जब अमोनियम नाइट्रेट को गर्म किया जाता है तो एन टू ओ का निर्माण होता है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यह इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन नॉलेज के व्यू से आपको यह याद रखना है। अब एनओ का प्रिपरेशन देखेंगे तो जब सोडियम नाइट्राइट, फेरस सल्फेट और सल्फ्यूरिक एसिड के साथ इसको अभिक्रिया कराई जाती है तो फेरिक सल्फेट और सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट जल और एनओ बनाता है। जब एनओ को एन टू ओ फोर के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो एन टू ओ थ्री का निर्माण होता है। जब लेड नाइट्रेट को गर्म किया जाता है, ये पीबी मतलब होता है लेड, जब लेड नाइट्रेट को गर्म किया जाता है तो एन ओ टू यानी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है। अब देखो जब एन ओ टू को ठंडा करेंगे तो एन टू ओ फोर बनेंगे, और जब एन टू ओ फोर को गर्म करेंगे तो एन ओ टू बनेगा। ये रिवर्सेबल है, दोनों तरफ अभिक्रिया होती है। अब देखो भैया जब एच एन ओ थ्री को पी फोर ओ के टेन के साथ अभिक्रिया करेंगे तो हमारा क्या बनेगा, एन टू ओ फाइव बनेगा। याद रखना ये, ये बनाने की विधि था। अब देखो भौतिक रंग एवं रासायनिक प्रकृति क्या, एन टू ओ रंगहीन गैस होता है यानी कोई रंग इसमें नहीं होता है और यह उदासीन होता है। कोई पूछेगा एन टू ओ जिसको हंसाने वाली गैस, लाफिंग गैस कहा जाता है, वह रंगहीन गैस होता है और वह उदासीन होता है। अगर पूछा जाएगा एन ओ क्या है, एन ओ भी रंगहीन गैस है और उदासीन होता है यानी न्यूट्रल होता है। अगर आपसे पूछा जाएगा N two O three, N two O three आपका नीला ठोस होता है जो अम्लीय होता है, नीला ठोस होता है और क्या होता है, अम्लीय होता है, याद रखना इस बात को। अगर बात किया जाए एन ओ टू को, यह भूरी गैस होती है जो अम्लीय होता है, भूरी गैस होती है जो क्या होता है, अम्लीय होता है। उसी तरह एन टू ओ फोर की बात करें तो वह रंगहीन ठोस या द्रव होता है और वह अम्लीय प्रकृति का होता है। पूछा जाता है प्रकृति बताइए, नीट सब में, मेडिकल वाला जो क्वेश्चन है, आईआईटी सब में इसका प्रकृति पूछा जाता है। अगर एन टू ओ फाइव के बारे में पूछेगा, यह भी रंगहीन होता है, ठोस होता है और यह अम्लीय होता है।
अब रही बात, देखिए ऑक्सीकरण संख्या भी आप निकालने सीख गए। अगर आपको कहेगा ऐसा कि बताओ जहां लिखा हुआ एन टू ओ थ्री इसका नाम क्या है, तो देखो एन टू टू लगा हुआ है तो बोलेंगे डाई नाइट्रोजन, तीन है ऑक्सीजन तो बोलेंगे ट्राई ऑक्साइड, यानी इसका नाम होगा डाई नाइट्रोजन ट्राई ऑक्साइड। देखो एन टू ओ थ्री में डाई नाइट्रोजन ट्राई ऑक्साइड हम लोग लिखे हैं कि नहीं लिखे हैं। तो यह यह जो टॉपिक है बहुत ही आसान है, आप इसको लिख लीजिए पहले अच्छे से समझ लीजिए, और अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट के माध्यम से बताइएगा। इसके बाद हमारा टॉपिक है नाइट्रिक अम्ल। क्या है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड के बाद, यानी अभी वर्ग पंद्रह का ही हम लोग पढ़ रहे थे और वर्ग पंद्रह में नाइट्रोजन वाला अभी स्टार्ट किया था, तो डाई नाइट्रोजन पढ़ा, अमोनिया पढ़ा, नाइट्रोजन के ऑक्साइड पढ़ा। अब हम लोग नाइट्रिक अम्ल पढ़ेंगे।